अकबर और बीरबल वो दोनों जा रहे थे। क्या हुआ कि हमारे यहाँ तुलसी माता है, तो बीरबल ने तुलसी को प्रणाम किया, हाथ जोड़ के, माता प्रणाम, तुलसी लगी होती है हम भी करते हैं।
हम्म।
तो बीरबल, अकबर राजा था, तो उसने कहा ये कौन है? बोले हमारी माता है।
हाँ।
माता है, ऐसी माता है? उसने पकड़ी और उखाड़ दी।
उखाड़ दी।
अब बीरबल को बहुत बुरा लगा, बोले यार इसने तो अपमान कर दिया। तो एक पेड़ होता है, उसका नाम है कोंच का पेड़।
हम्म।
उसको छूने से उसको जो फल है उसमें से बहुत सारी मतलब उसके जो बीज हैं वो शरीर पर गिर जाते हैं, खाज होती है बहुत भयंकर।
हम्म।
तो उसने सोचा इससे बदला लेना चाहिए।
हम्म।
ये फंस गया सीएम।
आगे चले तो आगे देखा कि एक कोच का पेड़ है। तो बीरबल ने तुलसी को तो हाथ जोड़ के प्रणाम किया था, वहाँ दंडवत प्रणाम करा, 3 बार करा। बोले ये कौन है? बोले कोच पिताजी हैं।
हाँ।
अब कोच पिताजी है, बोले अच्छा।
हाँ।
उसने कहा चलो इसे भी हिलाया ऐसे, और हिलाते ही जैसे उसके ऊपर से बीज गिरे तो खाज हो गई।
पिताजी अभी पिताजी अभी जलवा।
खाज हो गई तो चिल्लाने लगा मुझे ये क्या हुआ, ये क्या हुआ? बोले पिताजी नाराज हो गए ना, पता लग गया कि माता जी को तुमने।
पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फ्लावर नहीं, फायर है।
बोले बहुत खाज हो गई, शरीर लाल हो गया। बोले क्या करना अब?
हम्म।
बोले दो माता और है। बोले गाय माता है, गंगा माता है।
हाँ।
आप ऐसा करो, गाय माता के गोबर को शरीर में लेप करो
ले
हाँ।
और गंगा माता के जल से स्नान करो, तब ठीक हो सकता है।
ठीक हो।
तो ऐसे अच्छे ज्ञानी व्यक्ति ने भी राजा से भी ऐसा बदला लिया।
हाँ।
अब आप सुना दो। एक अधिकारी अमेरिका गए, उनका नाम है डॉक्टर जगमोहन गर्ग, बहुत बड़े साइंटिस्ट थे वो, अब तो उनका स्वर्गवास हो गया, गाजियाबाद के रहने वाले थे।
हम्म।
उनको काम दिया था अखिल भारतीय संपर्क का, तो विदेशों में भी जाते थे। तो एक परिवार ने पूछा कि भाई यहाँ बच्चे अंग्रेजी मीडियम में पढ़ते हैं, इंग्लैंड उसमें रहते हैं, अंग्रेजी भाषा में बातचीत होती है, तो अपनी भाषा को, संस्कृति को कैसे बचाएं? उन्होंने कहा कि तुम घर में अपनी मातृभाषा में बात करो। तो अगर हमें भी गढ़वाली बचानी है तो अपने घर में बच्चों को, वो विद्यालय में पढ़ेंगे, अंग्रेजी पढ़ेंगे, कुछ भी पढ़ेंगे, लेकिन घर में ठेठ गढ़वाली बोलनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
गढ़वाली बोलेंगे तो वो फिर कभी भी कहीं भी जाएंगे तो गढ़वाली नहीं बोलेंगे। और जब आदमी भाषा जानता है तब वो संस्कृति से जुड़ता है। अगर भाषा नहीं जानेगा तो संस्कृति से नहीं जुड़ सकता।
हमारे परिवार में तो सबका ही बोलते ही हैं।
हाँ, हमारे यहाँ सब बोलते हैं।
वही चीज है, माँ बाप अगर अपनी भाषा बोलेंगे तो बच्चे भी उस भाषा को जरूर
माँ नहीं बोलेगी तो दादा दादी बोलेंगे, पर फिर भी बोलेंगे।
बोलेंगे।
अगर माँ को थोड़ा ये लगे कि मैं थोड़ा नहीं, फिर भी मतलब ये है कि संस्कार तो होते हैं, पर गांव में जो रहते हैं ना, अगर माँ थोड़ा ये सोचने लग जाए कि भाई हम थोड़ा अपना आपको दिखाएं, तो दादा दादी बोलेंगे।
संस्कार माँ के पास
और वो कितने दिन बोलेंगे हिंदी में? हम गढ़वाली में बोलते हैं, कितने दिन बोलेंगे? 2 दिन बोलेंगे, 4 दिन बोलेंगे, फिर आ जाएंगे हमारी लाइन पर। ये
चलो इसको विराम देते हैं, एक शांति मंत्र।
शांति मंत्र।
सर्वे भवन्तु सुखिनः,
सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति।